हेलो दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए turai ki sabji की recipe लेकर आई हूँ। ये बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बनाई है और खाने में उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। केवल इसमें एक दो मसालों का ही यूज़ किया है, तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखिएगा। चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। turai ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले हमने आधा किलो तुरई ली है। इसे अच्छे तरीके से धोकर इसके ऊपर का छिलका हमने निकाल लिया है। अब इसे हम इस तरीके से कट करेंगे। आप किसी भी शेप में कट कर सकती हैं। मैं इसे लंबे लंबे कट कर रही हूँ। ये देखिए, सारी तुरई को हमने इसी तरीके से कट कर लिया है। आप चाहे तो इसे गोल भी कट कर सकती हैं, पर सब्जी बहुत स्वादिष्ट बनेगी। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर 10 से 12 लहसुन की कलियाँ छोटे-छोटे चॉप कर ली है। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे 4 मीडियम साइज़ के प्याज को लंबे आकार में कट कर लिया है इस तरीके से, ताकि इसके सारे लच्छे जो हैं भूनने पे अलग हो जाएं। इसके साथ मैंने एक चौथाई कप यहाँ पर चने की दाल भिगो ली थी 2 घंटे पहले ही, उसका यूज़ किया है। तो चलिए अब हम सब्जी बनाते हैं। कढ़ाई को हमने बहुत अच्छे से गर्म कर लिया है। 2 बड़े चम्मच सरसों के तेल हम इसमें यूज़ करेंगे। सरसों के तेल में gilki ki sabji बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। इसके साथ जब तेल गर्म हो जाएगा तो एक बड़ा चम्मच डालेंगे हम इसमें मेथी दाना। इसके साथ ही एक चम्मच हम डालेंगे इसमें जीरा। दोनों को अच्छी तरीके से भूनेंगे। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे और साथ ही 4 से 5 खड़ी लाल मिर्च डाल रहे हैं। सभी को अच्छी तरीके से भून लेंगे और इसके बाद हमने कटे हुए लहसुन को इसमें डालेंगे और इसे हल्का गोल्डन होने तक के भून लेंगे। इसके साथ ही अब हम प्याज डालेंगे। दोस्तों, प्याज को हमें यहाँ पे बहुत ही मध्यम आंच पे धीमे-धीमे भूनना है जब तक ये पूरी तरीके से सॉफ्ट नहीं हो जाता है और तेल में अपना मीठापन नहीं छोड़ देता है। इसमें जल्दी भुन जाए इसलिए हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं ताकि ये जल्दी से भुन जाए। नमक डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और हल्का सॉफ्ट होगा तो उसके बाद हम इसमें जो चने भिगो के रखे थे उसे डाल लेते हैं। चने की दाल हमने डाल ली है, इसे भी हम 3 से 4 मिनट भूनेंगे और बस ये देखिए अच्छा सा कलर आ गया है, प्याज भी बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसमें मसाले डालते हैं। तो आधा चम्मच हल्दी का पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर, बस ये 2 मसाले ही हमें डालने हैं और अब हमें कोई भी मसाला इसमें नहीं डालना है। केवल इतने मसालों से ही इस सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और जितनी सिंपल सब्जी होती है खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अब हमने जो तुरई ली थी उसे डालकर अच्छी तरीके से मिक्स कर देते हैं। इसके साथ ही हम इसमें नमक डालेंगे। पहले भी हमने नमक डाला था तो स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। बस अब इसकी अच्छे से भुनाई करनी है। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और इसी तरीके से ढककर जब तक तुरई पूरा पानी नहीं छोड़ देती है तब तक हमें इसे बीच-बीच में चलाते रहना है और बस ढक ढक कर इसी तरीके से पकाते रहना है। करीब 10 से 15 मिनट लगेंगे इसे अच्छी तरीके से पकने में। तो देखिए तुरई ने पानी छोड़ दिया है और काफ़ी पानी इसका सूख भी चुका है, लेकिन फिर भी अभी थोड़ा पानी है तो इसे अच्छी तरीके से पका लेंगे।
बस एक बार इसकी दाल को चेक कर लेंगे कि दाल अच्छी तरीके से पकी है या नहीं। तो इस तरीके से चम्मच से प्रेस करेंगे, ये देखिए अच्छे से पक गई है दाल भी हमारी और पानी भी इसका पूरा सूख चुका है। तो बस हमारी तुरई की सब्ज़ी जो है सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है और ये यकीन मानिए ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप इसे ज़रूर बनाकर देखिएगा और मुझे बताइए कि ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हम मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।